अंतःखंड, कोई रेखा x अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है, उस बिंदु की मूल बिंदु से दूरी x अंतःखंड कहलाती है। इसी तरह कोई रेखा y अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है, उस बिंदु की मूल बिंदु से दूरी y अंतःखंड कहलाती है। रेखा का समीकरण। समीकरण y बराबर दो एक्स धन चार पर विचार कीजिए। क्या आप ऐसे निर्देशांकों के युग्म ज्ञात कर सकते हैं जो इस समीकरण को संतुष्ट करें? उदाहरण के लिए x बराबर शून्य के लिए हमें मिलेगा y बराबर दो गुणित शून्य धन चार, यानी y बराबर चार। इसलिए शून्य चार इस तरह का एक निर्देशांक युग्म है। इसी तरह के दूसरे निर्देशांक युग्म ज्ञात कीजिए। अब इन बिंदुओं को आलेखित कीजिए। आपने किस तरह की रेखा खींची? क्या यह सरल रेखा है? अब आप एक ऐसी रेखा पर विचार कीजिए जिसकी ढाल दो और y अंतःखंड चार है। यह रेखा बिंदु शून्य चार से गुजरेगी। इस रेखा पर कोई बिंदु P x y लीजिए। अंतराल ए पी की प्रवणता बराबर y ऋण चार बटे x ऋण शून्य बराबर y ऋण चार बटे x। ये प्रवणता है और चूँकि हमें दिया गया है कि रेखा की ढाल दो है तो हम लिख सकते हैं y ऋण चार बटे x बराबर दो। इन्हें हल करने पर हमें मिलेगा y बराबर दो एक्स धन चार। यह उस रेखा का समीकरण है जो बिंदु शून्य चार से गुजरती है और जिसकी ढाल दो है। चूँकि बिंदु P भी इस रेखा पर स्थित है, इसलिए बिंदु P x y के निर्देशांक y बराबर दो एक्स धन चार को संतुष्ट करते हैं। आइए अब एक ऐसी रेखा पर विचार करें जिसकी ढाल m और y अक्ष से अंतःखंड c है। इस रेखा का समीकरण क्या होगा? यह रेखा बिंदु A यानी शून्य c से गुजरेगी। मान लीजिए कि इस रेखा पर बिंदु P x y है। अंतराल ए पी की ढाल बराबर y ऋण c बटे x ऋण शून्य। लेकिन हमें पता है कि इस रेखा की ढाल m है, इसलिए समीकरण एक और दो से हम कह सकते हैं कि y ऋण c बटे x ऋण शून्य बराबर m। इसे हल करने पर हमें मिलेगा y ऋण c बराबर mx। इसे और आगे हल करें तो हमें प्राप्त होगा y बराबर mx धन c। अर्थात कार्तीय समतल में उस रेखा का समीकरण y बराबर mx प्लस सी है, जिसकी ढाल m और y अक्ष से अंतःखंड c है।
विलोमतः वे सभी बिंदु जिनके निर्देशांक समीकरण y बराबर mx धन c को संतुष्ट करते हैं, सदैव उस रेखा पर स्थित होंगे जिसकी ढाल m और y अक्ष से अंतःखंड c है। उदाहरण नौ, रेखा की ढाल या प्रवणता और y अक्ष से अंतःखंड लिखिए। पहला है y बराबर सात एक्स ऋण पाँच और दूसरा है y बराबर ऋण x धन पाँच। आइए अब इनका हल देखें। पहले समीकरण को हम लें y बराबर सात एक्स ऋण पाँच। इसकी तुलना व्यापक समीकरण y बराबर mx धन c से करने पर हमें मिलता है m बराबर सात और c बराबर ऋण पाँच। इसलिए रेखा की ढाल सात और y अक्ष से अंतःखंड ऋण पाँच है। दूसरे समीकरण पर गौर करें, y बराबर ऋण x धन पाँच की तुलना y बराबर mx धन c से करने पर हमें मिलता है m बराबर ऋण एक और c बराबर धन पाँच। इसलिए रेखा की ढाल ऋण एक और y अक्ष से अंतःखंड धन पाँच है। हमने सीखा, पहला, यदि किसी समतल पर दो परस्पर लंबवत रेखाएं x ओ एक्स डैश व y ओ वाई डैश एक बिंदु O पर प्रतिच्छेद करें, तब हम x ओ एक्स डैश को x अक्ष, y ओ वाई डैश को y अक्ष कहते हैं। प्रतिच्छेद बिंदु O मूल बिंदु तथा यह समतल निर्देशांक समतल कहलाता है। दूसरा, निर्देशांक समतल में किसी बिंदु के लिए x निर्देशांक y अक्ष से लंबवत दूरी व y निर्देशांक x अक्ष से लंबवत दूरी के बराबर होता है। तीसरा, निर्देशांक समतल पर किन्हीं दो बिंदुओं P x one y one व Q x two y two के बीच की दूरी पी क्यू बराबर वर्गमूल के अंदर x2 ऋण x1 पूरे का वर्ग धन y2 ऋण y1 पूरे का वर्ग होती है। चौथा, समतल पर रेखा की ढाल या प्रवणता y2 ऋण y1 बटे x2 ऋण x1, जहां x निर्देशांक के A बिंदु से B बिंदु तक परिवर्तित होने का मान x2 ऋण x1 है तथा y निर्देशांक के A बिंदु से B बिंदु तक परिवर्तित होने का मान y2 ऋण y1 है। पांचवा, ऐसी रेखा जिसकी ढाल m और y अक्ष से अंतःखंड c हो का समीकरण y बराबर mx धन c होता है।